Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी ठीक हूँ। गुड मॉर्निंग। मैंने कर दिया अपने वीडियो की शुरुआत एक नए दिन के साथ और उम्मीद करूँगी कि आपको मेरा वीडियो पसंद आए। तो अभी ना सुबह का टाइम है और लगभग इस टाइम सुबह की आठ या सवा आठ का टाइम होगा, लगभग यही टाइम होगा, इसके बीच का ही टाइम होगा। सवा आठ से ज़्यादा नहीं है, लेकिन आठ से कम भी नहीं है। धूप अच्छी खासी निकल आई है, जो कि आप देख पा रहे होंगे। मशीन पे भी धूप आ गई है और यहाँ पर मैंने मशीन लगा दी है। अभी मैंने इसमें पानी चला रखा है और साथ में ही सरफ डाल दिया है और इसको घुमा रही हूँ, जिससे कि इसमें अच्छे से सरफ घुल जाए, सरफ की एक भी डली ना रहे, जो कि छोटी-छोटी डलियाँ होती है ना, वो एक भी ना रहे और अच्छे से घुल जाए। और जब सरफ अच्छे से घुल जाता है ना, कपड़े तब डालें तो बड़े अच्छे हो जाते हैं, क्योंकि ना जैसे कि अभी हमने साथ में ही कपड़े डाल दिए तो वो सरफ अच्छे से घुल नहीं पाता है, टाइम लगता है, घुल तो जाता है, ऐसा नहीं है जब घुलेगा नहीं तो कपड़े साफ़ कैसे होंगे, लेकिन थोड़ा टाइम लगता है। अगर ऐसे करते हैं तो बहुत जल्दी से घुल जाता है। तो अभी यहाँ पर सरफ घुल गया है और अभी यहाँ पर जो भी कपड़े थे ना वो मैंने मशीन में डाल दिए हैं और एक हाथ में फ़ोन है और एक से कपड़े डाल रही हूँ, तो थोड़ा ना हो जाता है। तो अभी यहाँ पर मैंने कपड़े डाल दिए हैं और अच्छे से झाड़ करके आराम से और सारी जेब वगैरह चेक कर लेती हूँ ताकि किसी में कुछ हो ना, है ना। तो फिर मैं डाल देती हूँ। थोड़ा रहता है अनुष्का के उसका भी रहता है, अनुष्का के पापा जी का भी, क्योंकि इसके पापा जी के में जैसे कि होता है कुछ चीज़ें रख लेते हैं तो उसका थोड़ा रहता है। तो अभी वहाँ पर वो सब चीज़ें मैंने चेक करके लगा दिया है। उधर गर्म पानी था वो भी देख लिया है और ये गर्म पानी मैंने किया है बर्तन साफ़ करने के लिए। छोटी बाल्टी है, आसानी से आ जाती है सिंक में। अभी यहाँ पर मैं आ गई हूँ किचन में और कपड़े लगाने के बाद, और ये दही जमी हुई है, तो एक में कल की दही है और एक में आज की ताज़ा दही है। जो ताज़ा दही है उसमें से मैं खाने के लिए दही निकाल लूँगी, जो कि मेरा डेली का रूटीन है। मैं दही निकाल लेती हूँ खाने के लिए, सुबह में एक कटोरा भर के निकाल लेती हूँ, चाहे कोई खाए या ना खाए, क्योंकि ज़रूरी होता है। मन हो खा लो, ना हो तो दूसरे दिन फिर वो जैसे ताज़ा दही जमेगी उसमें डाल करके चला देते हैं। वैसे मैं डेली नहीं चलाती हूँ, आज मैं जैसे मट्ठा लगाऊंगी और फिर मैं कल नहीं चलाऊंगी तो फिर परसों चलाऊंगी, ऐसे चलाती हूँ मैं, क्योंकि घर का दूध नहीं है और घर का दूध आप समझ सकते हो घर का ही होता है, लेकिन जब बाहर से दूध ले के आते हैं तो वो अलग ही होता है। तो अभी यहाँ पर जो मैंने दही निकाल ली है ताज़ा, और ये इसको मैं मिक्स करके इसी में डाल दूँगी और चला दूँगी। अभी मैंने गर्म पानी कर लिया है और ज़्यादा बहुत ज़्यादा गर्म नहीं किया है, थोड़ा हल्के की ज़रूरत हो रही है, क्योंकि अभी ना फ़िलहाल धूप सी निकलने लगी है तो ज़्यादा वो नहीं है, इतनी सर्दी नहीं है, बहुत कम सी लग रही है अभी। अभी मैंने वो लगा दिया और इधर मैंने ना दूध भी छान लिया है, इसमें दूध छान लिया है और देखिए दूध छाना है ना तो इसमें छोटे-छोटे वो निकल आते हैं दूध में, तो छान करके पानी डाल के मैंने रख दिया है। इसको ढक करके और गैस को तेज़ कर दूंगी और अभी मैं किचन में काम करूंगी ना तब तक मेरा दूध अच्छे से गर्म हो जाएगा। इससे क्या होता है, गैस की बचत हो जाती है, वरना हम, मैं जैसे कि छलनी रखती थी ना पहले, तो फिर उससे साथ के साथ निकलती रहती थी वो भाप उसकी, तो बहुत टाइम लग जाता था। और किचन साफ़ कर दिया, बर्तन साफ़ हो गए हैं, मेरा दूध भी गर्म हो गया है।
ठीक है, ये काम मेरा हो गया है और अभी मैं आ गई हूँ इधर। यहाँ पर मैंने रखा हुआ था, जो सब्ज़ी ली थी ना मैंने, वो रखी हुई थी। तो यहाँ से मैं ना वो अचार वाली मिर्च जो ली थी मैं उनको निकाल रही थी यहाँ से और इस बाल्टी में रख लूँगी, धो के करके लाऊँगी इनको भी। तो मैं छाँट रही थी क्योंकि ना ये नीचे इसमें दूसरी वाली सब्ज़ी के नीचे आ रही थी, तो मैं देख रही थी कोई रह तो नहीं गई है, तो उसी को चेक कर रही थी यहाँ पर। और इस बाल्टी में लेकर के जाऊँगी, धुल लूँगी। सब्ज़ी भी काफ़ी सारी है इसमें, तो थोड़ा देखना पड़ता है। और आलू में ना इतनी ज़्यादा मिट्टी आती है कि उसको हर एक चीज़ से बचाना पड़ता है, है ना। जहाँ पर भी चला जाएगा वहाँ पर मिट्टी मिट्टी हो जाती है। तो यहाँ पर मैं वो ही देख रही थी। अभी मैंने ये मिर्च ले ली है इस बाल्टी में और मैं मिर्चों को ले करके ना फिर आ गई हूँ धुल करके। और यहाँ पर ले लिया है मैंने एक सूती कपड़ा, जो भी दुपट्टा है मेरा सूती, तो वो मैंने ले लिए हैं। और कई दुपट्टे हैं मेरे पास ये वाले, तो मैंने दो तीन दुपट्टे ले रखे हैं इस टाइम पर, क्योंकि कई तरह की चीज़ें मुझे करनी है, तो मैंने ये दुपट्टे ले लिए हैं। और अभी इसको ना मैं पानी को अच्छे से पूछ रही हूँ, क्योंकि मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि मैं ना इनको सुखा लूँ पहले पानी को। तो मैंने सोचा कि नहीं, जब हमें ना टाइम होता है तो हम उस हिसाब से काम करते हैं, जब हमारे पास टाइम कम होता है तो फिर हम इस दूसरे तरह से काम करते हैं। जैसे कि धोया और साथ में ही इसको साफ़ कर रही हूँ और फिर इसे जो भी मुझे करना है इसको वो कर लूँगी। तो अभी पहले मैं एक एक मिर्च को बहुत अच्छे से साफ़ करूँगी, ध्यान से पूछूँगी, क्योंकि अगर कोई भी मिर्च जैसे कि होती है फूटी हुई फटी हुई तो उसमें पानी चला गया होगा ना, तो फिर उसको मैं अलग कर दूँगी, उसे मैं सब्जी में डाल लूँगी, अचार में नहीं लूँगी। फिर क्या है, पानी अगर एक भी बूंद रह गया तो उससे अचार हमारा ख़राब हो जाता है। अभी मैंने यहाँ पर मिर्चों को पूछ लिया है अच्छे से और ना अभी मैं इसमें कट कर लूँगी। ये वाली मैंने सूती दुपट्टा ले लिया है, दूसरा वाला जिससे पानी पूछा था वो नहीं लिया है और दूसरा वाला ले लिया है। तो अभी यहाँ पर मैं इस तरह से कट करूँगी। वैसे इनका भी करने का कई तरीके होते हैं, कोई भरमा मिर्च भी बनाते हैं तो वो इस तरह से कट नहीं होती हैं, वो दूसरी तरह से होती है। लेकिन मुझे इस तरह से पीस करने हैं छोटे-छोटे, जैसे कि गाजर के करूँगी ना और मूली के, उसी हिसाब से इसके कर लूँगी। तो मैं ऐसे कट करके और इन मिर्चों को इसी दुपट्टे पे जो भी मिर्चें हैं और डाल लूँगी। और ज़्यादा मिर्चें नहीं थी ली थी मैंने, सिर्फ आधा किलो ली थी, क्योंकि पहले मैंने एक किलो मिर्च ली थी, उनका अचार डाला था तो काफ़ी दिन तक चली हैं। और जब ज़्यादा गली गली सी हो जाती है ना तो पता नहीं क्यों मुझे कम अच्छी लगती हैं, तो मैंने अब की बार कम मिर्च ली हैं। मैंने कहा आधा किलो ही लूँगी, है ना, तो वो ही मिर्चें ली थी मैंने। और अभी यहाँ पर ये मिर्चें लगभग कट हो चुकी हैं, जो भी मिर्चें थी ना वो लगभग मेरी कट हो चुकी हैं। तो अभी मैंने उनको एक कपड़े में इकट्ठा करके साइड में रख दिया है।
और अभी बारी आ गई है यहाँ पर गाजर छीलने की। तो अभी यहाँ पर मैं गाजर छील रही हूँ और अभी ना मैं जो गाजर छील रही हूँ वो अचार के लिए नहीं, सब्जी के लिए छील रही हूँ, क्योंकि जो फ्रिज में गाजर रखी हुई थी ना उनको मैं सब्जी में डाल लूँगी, लेकिन मैं अचार में नहीं डालूँगी, क्योंकि मैंने सुना है कि ना फ्रिज में रख के गाजर हो इनका, ये जैसे गाजर है और मूली है, ये फ्रिज में नहीं रखनी चाहिए अचार के लिए। तो आधा किलो गाजर थी मेरी जो रखी हुई थी, तो वो मैंने ले ली है और उनको ना मैं सब्ज़ी बना लूँगी उनकी। तो सब्ज़ी रायता जो भी करना है उनसे कर लूँगी, बाकी जो मेरी इसमें रखी हुई है ना तसले में, तो उनको अचार के लिए ले लूँगी। तो पहले मैं कर रही हूँ यहाँ पर खाने की तैयारी, क्योंकि खाने की तैयारी करनी पहले ज़रूरी है। खाने का टाइम हो जाएगा फिर खाना नहीं बनेगा, देर हो जाएगी, तो टाइम से हर एक चीज़ हो जाए वो हमें ध्यान में रखनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है हम हाउस वाइफ को, है ना। सबका ध्यान रखना होता है, घर का भी ध्यान रखना होता है, हस्बैंड का, बच्चों का, और अपना काम लेट हो सकता है लेकिन हमें और सबका काम हमें टाइम से करना होता है, क्योंकि अपना तो चलता है, अपना कोई वो नहीं है, है ना। तो अभी यहाँ पर मैं गाजर ही साफ़ कर रही हूँ और गाजर को भी बड़े ध्यान से साफ़ करना पड़ता है, मिट्टी वगैरह ज़रा सी भी ना रह जाए, वही सब है। तो अभी यहाँ पर जो भी गाजर थी ना वो मैंने छील ली है, कट करने लगी हूँ अभी मैं गाजर को। तो फटाफट से कट कर लेती हूँ, क्योंकि इतने में ही अनुष्का के पापा जी आ गए थे और उनको कहीं जाना है, तो मैं नहीं चाहती कि वो बिना खाना खाए कहीं जाएं, क्योंकि मुझे रहता है, मुझे क्या रहता है कि जब मैं काम कर रही हूँ ना तो मेरा काम करने का फ़ायदा ही जब है जब ये अच्छे से खाना खा करके कहीं जाएं, वो रहता है। अगर ये खाना खा करके ना जाएं ना और एकदम से जाएं अचानक और मैं खाना ना बना पाऊँ, होता है कभी बिल्कुल ही एकदम ही जाना हो तो फिर नहीं हो पाता है ना। फिर तो घर में जैसे कि दूध दे दिया, ब्रेड दे दिए, लड्डू हैं लड्डू दे दिए, कुछ भी है, हलवा है हलवा दे दिया, तो यही सब चीज़ें दी, दी जाती हैं। फिर मुझे अपने काम करने का ना मुझे लगता है कि मेरा काम अच्छे से हुआ नहीं है। मुझे तभी अच्छा लगता है चाहे मैं कितने ही काम कर लूँ, कितनी ही साफ़ सफाई कर लूँ, कितना ही कुछ कर लूँ, अगर ये खाना खर-, खा करके जाएँ तभी मुझे लगता है कि हाँ मैंने अपना काम बहुत अच्छे से किया है। तो इसी वजह से मुझे रहता है कि पहले मैं खाने की तैयारी कर दूँ, बाकी चाहे मेरा कितना ही भी काम हो, मुझे शाम तक काम करना पड़े मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मुझे रात तक भी काम करना पड़े लगातार मुझे कोई दिक्कत नहीं है। बस दिक्कत मुझे इसी बात से होती है कि ये बिना खाए ना जाए, है ना। तो अभी यहाँ पर मैंने गाजर कट कर ली है और साथ में ही मैंने रायते के लिए भी कट कर ली है सब्जी के साथ साथ। और अभी ले लिया है एक आलू, और एक ही आलू काफ़ी रहेगा, अब मैं और नहीं काटूंगी क्योंकि बस सब्जी काफ़ी हो जाएगी। अभी यहाँ पर इधर मैं आ गई हूँ सब्जी को छील के काट के सब काम करके, और मुझे लगा कि हाँ कपड़े मेरे धुल गए हैं, तो फटाफट से मैंने सोचा क्यों ना कपड़ों को उधर डाल दूँ जिससे कि ये सूख भी जाएंगे, क्योंकि इसका भी कोई भरोसा नहीं है ये कब चली जाए।
तो इसका भी बड़ा ध्यान रखना पड़ता है। हर एक सदस्य के साथ ना ये भी, इसका भी बहुत ध्यान ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि ये कभी भी चली जाती है, एकदम से चली जाती है, पता ही नहीं चलता। तो मैंने फटाफट से आई सब्ज़ी रखने के बाद और मैंने सोचा कि क्यों ना फटाफट से दो दो चार मिनट में जो भी इसमें लगेंगे इन कपड़ों को इधर डाले देती हूँ, जिससे कि ये अपने आप धुल लेती है, पानी खुद ले लेती है साफ़ करने के लिए। तो इसमें वो नहीं है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है कि मुझे पहले ये निकाल के बाहर लाने हैं, फिर मुझे पानी भरना है, फिर तसले में या टब में, फिर मुझे इनको खंगालना है, फिर इसमें डालना है, तो वो झंझट ख़त्म है। ऐसा कोई झंझट नहीं है। तो फिर यही है कि चलो इसको भी कर ही देते हैं। तो अभी मैं इधर आ गई थी, वो काम मेरा हो गया है, वो जो गई थी उधर वॉशिंग मशीन में जो भी काम करना था वो मैंने कर दिया और फटाफट से आ गई हूँ मैं फिर से किचन में। और यहाँ पर कर दी है मैंने खाना बनाने की तैयारी। सारी चीज़ें मेरी तैयार थी, फटाफट से कढ़ाई को रखा और कढ़ाई भी ज़्यादा टाइम नहीं लेती है गर्म होने में, तो वो भी गर्म हुई और फटाफट से मैंने तड़का तैयार किया और मैंने डाल दी है इस, इसमें आलू, गाजर, मटर मेरे पास थी नहीं तो फिर मैंने ना मटर नहीं डाली, वैसे भी नहीं थी और सब्ज़ी वाले भैया के पास भी नहीं थी। जब मैंने सब्ज़ी ली थी बोल रहे थे कि सब्ज़ी वो ख़त्म हो चुकी है, अभी नहीं है फ़िलहाल। तो मैंने कहा कोई नहीं, आप कल दे जाना। अभी वो इतना टाइम नहीं हुआ है उनकी जे कि जिससे कि वो इस टाइम तक आ जाएँ, वो इस टाइम तक नहीं आ पाते हैं क्योंकि सुबह में इतनी जल्दी नहीं आते। हाँ, अगर कोई त्यौहार होता है तब वो आ जाते हैं। तो मैंने कहा कोई नहीं, चलो ऐसे ही आलू गाजर ही बना लेंगे। वैसे मटर होती है ना इसमें साथ में तो बहुत अच्छी लगती है सब्ज़ी। गाजर हो, गोभी हो, इनमें मटर डाल लेते हैं ना तो एक टेस्ट अलग ही आता है उसका, बढ़ जाता है स्वाद। तो अभी इसमें मैंने मसाले वगैरह डाल दिए हैं सब्ज़ी में।
तो अभी मैं जो काम कर रही थी, जो भी अचार का था, मतलब कि अचार के लिए गाजर, मूली, मिर्च वगैरह जो करना था मुझे, वो मैंने कर दिया है। और अभी आ गई हूँ मैं झाड़ू लगाने के लिए। सुबह में मैंने एक बार झाड़ू लगा दी थी, अब मैं दोबारा लगा रही हूँ क्योंकि ना मैंने यहाँ पर गाजर वगैरह छीली हैं तो उनसे क्या है कि गिर ही जाते हैं, तो थोड़ा कचरा सा हो गया था। मैंने सोचा कि चलो एक बार फिर से झाड़ू लगाते हैं तो ये यहाँ पे भी ना अच्छे से साफ़ हो जाएगा। तो अभी मैंने ना यहाँ पर झाड़ू लगाना शुरू कर, शुरू क्या कर दिया है, अब मेरा ए, मतलब हो ही गई है झाड़ू, लग ही गई है। और झाड़ू लगाने के बाद मैंने ना यहाँ पर आ गई हूँ कपड़े सुखाने के लिए। और एक एक काम को छोड़ती हूँ कि दूसरा काम मेरा इंतज़ार करता रहता है। इतना ज़्यादा काम हो रखा है क्योंकि ना जब हम घर में कोई भी काम एक्स्ट्रा कर लेते हैं तो काम ना फिर हमें जल्दी जल्दी करने होते हैं, क्योंकि हम करने वाले अकेले होते हैं, काम ज़्यादा हो जाते हैं। तो उस हिसाब से ही फिर हमें थोड़ी स्पीड अपनी बढ़ानी पड़ती है, तो जब जा कर के ये सब हो पाते हैं। तो अभी यहाँ पर मैं आ गई हूँ कपड़े सुखाने के लिए। कपड़े भी धुल गए हैं, झाड़ू वगैरह भी मैंने लगा दिया है, खाना भी हो गया है। मैंने खाया नहीं है लेकिन खाना बन गया है, अनुष्का के पापा जी खा करके चले गए हैं। और ना मैंने अपने लिए तो नहीं बनाया है अभी खाना, पर उनके लिए बना दिया था। तो मैंने सोचा कि चलो फटाफट से कपड़े भी सुखा लेते हैं। और देखो मुझे इतनी जल्दी हो रही है कि मैं ध्यान ये नहीं दे रही हूँ कि नीचे छोटे-छोटे कपड़े भी गिर गए हैं, क्योंकि मुझे ना बस एक धुन सी लगी हुई है इस टाइम पर काम ख़त्म करने की, इधर उधर देखने की बिल्कुल नहीं, बस अपने काम की धुन लगी हुई है कि बस कैसे ही करके मेरा काम आज ख़त्म हो जाए। बहुत लेट हो गया है मुझे आज, बहुत ही ज़्यादा, क्योंकि गाजर भी काफ़ी ज़्यादा थी, जैसे कि वो थी लगभग तीन किलो गाजर थी, तीन किलो मूली थी और आधा किलो मिर्च थी। तो बहुत टाइम लग जाता है इन्हें छीलने में, साफ़ करने में, कट करने में। और फिर अभी ना मैं नहा करके आ गई हूँ और यहाँ पर मैंने ये सुखा दिए थे, तो मैं यहीं पर बैठ करके ना साग भी साफ़ करने लगी हूँ। आज ना मैं किसी काम को भी नहीं छोड़ने वाली, आज सारा काम ही कर दूँगी ख़त्म। मैंने सोचा कि चलो इसको भी साफ़ कर लेते हैं, उधर बैठते हैं धूप में। सुबह से इस ये टाइम हो रहा है, इस टाइम पर ना लगभग तीन बज रहे होंगे, तीन बज गए हैं, दस पाँच मिनट ऊपर ही हो सकते हैं, इससे कम नहीं है। और मैं ना अभी इस तरह से ही लगी हुई हूँ। और मैंने ना इधर वो रख लिया है ये है तसला, और इसी में मैं यहाँ पर बैठकर इस साग को भी साफ़ कर लूँगी। और पालक है, मेथी है, यही दोनों चीज़ें हैं। और इनमें भी ना काफ़ी टाइम लग जाता है साफ़ करने में, ऐसा नहीं है एकदम से ही साफ़ हो जाएंगी। और देखिए ये मैंने साफ़ कर दी है और कितना सारा कचरा निकला है, इतना ही वो निकला है ए, साग जैसे जो साफ़ करके रखा है और इतना ही निकला है ये। तो इनको ना मैं पशुओं को डाल दूँगी। और मैंने धनिया भी साफ़ कर लिया है, कट कर लिया है साथ में ही। और फिर ना इसको जैसे जब भी डालेंगे सब्जी में धुल लेंगे, मैंने काट कट करके भी इसको रख दिया है, ये भी सही है। और इधर मैंने सुखा रखी है, मैंने कहा चलो एक बार आपको दिखा भी देते हैं।
कि इधर मैंने ये सब सारी चीज़ें सुखा दी और धूप ना आज बहुत ही धीमी निकली है, आ रही है, जा रही है बहुत ही। और मुझे तो ये डर है कि ना ऐसा ना हो कि कल धूप ही निकले ही ना, मुझे ये भी डर है। पर बस कैसे ही करके कल धूप निकल आए, जो जो कि मैंने ना इतनी मेहनत की है तो वो मेरी सफल हो जाए, बस मुझे यही टेंशन है। और मैं दिखा रही थी कि इतना टाइम हो गया है बार बार धूप चली जाती है, मौसम कुछ इस तरह का है, आप देख सकते हो। और अभी ये मुझे कपड़े वगैरह भी उतारने हैं, अंदर ले जाने हैं, तो अभी मुझे यहाँ पर भी थोड़ा टाइम लग जाएगा, धूप आ नहीं रही है तो फिर अंदर ही लेकर के जाती हूँ इन सभी को। और अभी देखिए मैं आ गई हूँ अनुष्का को लेने के लिए, क्योंकि अनुष्का के पापा जी कहीं बाहर गए हुए हैं तो वो आ नहीं सकते थे, तो मैंने सोचा कि क्यों ना चलो मैं ही लेकर के आऊँ। और वो मुझे आना भी पड़ता है, सोचती क्या मुझे आना ही था लेने के लिए, तो मैंने सोचा कि चलो यहाँ पर थोड़ी सी वीडियो भी बना लेते हैं जब आए हैं तो। तो यहाँ पर मैं वीडियो बनाने लगी और मैं दिखा रही हूँ आपको अपने गांव का नज़ारा, यानी कि अपने ससुराल का नज़ारा, है ना। गांव तो बोलते हैं कि मायके वाला, लेकिन ये भी गांव है, लेकिन इसको बोलेंगे ससुराल वाला गांव। तो ये मैं वहाँ का नज़ारा आपको दिखा रही हूँ। एकदम बढ़िया हरियाली है, चारों तरफ हरियाली हरियाली है, गेहूँ वगैरह हैं, गन्ने हैं। और अनुष्का के स्कूल की बस आ चुकी है, ये देखिए बस भी आ चुकी है। और मुझे लगभग आए हुए दस मिनट हो गए होंगे जब मैं यहाँ पर आई थी। और अभी ना ये बैक होने के लिए गई है, आगे से बैक होकर के आएगी जब अनुष्का इससे उतरेगी। तो अभी अनुष्का को लेकर के मैं घर जाऊंगी। और आज ना पह, बस उस काम को मैंने ख़त्म ही किया था, साग को साफ़ ही किया था कि जब ही अनुष्का का फ़ोन आ गया तो फिर मैं अनुष्का को लेने के लिए आ गई। और इस वीडियो का यहाँ पर मैं एंड भी करूँगी। अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाइएगा। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और मुझे कमेंट करना ना भूलें। मिलेंगे कल आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।